हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में Jcert Class-4 का मैथ में पार्ट 9 का सवाल को सॉल्व करेंगे, ठीक है। जो भी क्वेश्चन है इस वीडियो में, वो इस वीडियो में हम लोग पूरा करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, ये वीडियो का पहला पार्ट है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, इसमें चैप्टर का नाम है आप लोगों का मापन, ठीक है, मेजरमेंट है। तो मेजरमेंट में, मापन में सबसे पहले हम लोग लंबाई देखेंगे, इंग्लिश में इसको लेंथ बोलते हैं, ठीक है। जब किसी चीज़ को हम लोग नापते हैं तो क्या लेते हैं, या तो इस तरीके से हाथ से नापते हैं, है ना, बित्ता लगा के, या फिर इस तरीके से कदम चलकर, है ना, या फिर इस तरीके से हाथ से नापते हैं। बहुत तरीके हो सकते हैं, लेकिन इस तरीके से क्या हो सकता है, न-, नाप जो है ना वो छोटा बड़ा हो सकता है, ठीक है ना। तो बस वही चीज़ यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो है ना लिखा हुआ है कि पूर्व काल में हम लोग किसी वस्तु की लंबाई बित्ता से, कदम से या हाथ से नापते थे, ठीक है। बित्ता जान रहे हैं, ये बित्ता हुआ, कदम ये कदम हुआ, और हाथ से मतलब ये इस तरीके से हाथ से पुराना ज़माना में लोग नापता था, ठीक है ना। अभी का ज़माना में पुराना ज़माना जैसा हाथ से, बित्ता से और कदम से नहीं नापता है, क्योंकि अभी फीता आ गया है, है ना, फीता से लोग नापता है, उसका मापने का स्केल आ गया है। तो नापने के लिए स्केल अभी बहुत सारा आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप रीड कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा क्या लिखा है, ठीक है। इसमें कह रहा है आप आपके शिक्षक के टेबल को बित्ता से मापिए। कहता है इसमें आपका जो टीचर का टेबल है उसको बित्ता से नापिए, मापिए। फिर आपके शिक्षक अपने बित्ता से टेबल को मापेंगे, ठीक है, दोनों टीचर भी स्टूडेंट भी। क्या आप दोनों के माप समान हैं? तो आप कहेंगे नहीं, क्योंकि जिसका हाथ बड़ा रहेगा तो वो उसका कम होगा, है ना, कमे बित्ता में नापा जाएगा, और जिसका हाथ छोटा है उसका ज़्यादा बित्ता में नापाएगा, है ना, ऐसे आप कह सकते हैं। अब आप अपने वर्ग को स्वयं कदम से मापिए, मतलब अपना क्लास को चलकर मापना है इस प्रकार से कदम में। फिर आपके शिक्षक वर्ग कक्ष को स्वयं के कदम से मापेंगे, मतलब टीचर अब मापेंगे। क्या आप दोनों के माप समान हैं? तो नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि आपके शिक्षक के कदम ज़्यादा बड़ा बड़ा होगा, है ना, और बच्चा का कदम तो छोटा छोटा होगा ना, इसीलिए समान नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि आपके और आपके शिक्षक का बीता या कदम के माप अलग-अलग हैं। यह माप प्रत्येक व्यक्ति का अलग-अलग होता है, इसलिए हम लोग लंबाई की मानक इकाई का उपयोग करते हैं जो सर्वमान्य है, मतलब सब लोग मानते हैं, है ना, सब जगह इसका मान समान होगा। तो वो क्या चीज़ है, तो आप देख सकते हैं लंबाई का मानक मात्रक मीटर है, ठीक है। लंबाई का मानक मात्रक क्या होता है, मीटर होता है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, छोटी लंबाई जैसे पेंसिल की लंबाई, किताब की लंबाई आदि को मापने के लिए सेंटीमीटर का उपयोग करते हैं। इसे स्केल से माप सकते हैं। आप लोग यूज़ किए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये, ये स्केल है ना, ये सेंटीमीटर बताता है। ऊपर तरफ देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है सेंटीमीटर। जैसे यहाँ से आपका यहाँ तक हो जाएगा एक सेंटीमीटर, यहाँ से यहाँ तक दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो टोटल है आपका इस स्केल का कितना लंबाई, पंद्रह सेंटीमीटर का लंबाई का ये स्केल है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं। आप लोग जो स्केल यूज़ करते हैं यहाँ से यहाँ तक कितना सेंटीमीटर का होता है, पंद्रह सेंटीमीटर। और जो बड़ा वाला होता है वो पंद्रह का डबल मतलब तीस सेंटीमीटर का होता है। और नीचे में आप लोग देख सकते हैं, नीचे यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, इंच बोलते हैं इसको। फिर यहाँ से यहाँ इंच, मतलब एक एक इंच करके यहाँ से यहाँ तक है। तो टोटल कितना है, छः इंच है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक इंच, दो इंच, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। इसीलिए हम लोग इसको इंची भी बोलते हैं अपना भाषा में, खोरठा भाषा में, या फिर आ, अपना गांव का भाषा में इसको इंची बोलते हैं, ठीक है ना। इंची है, ऐसे बच्चा लोग को पूछते हैं, है ना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, इसमें क्या कर रहा है। यहाँ पर कह रहा है बड़ी लंबाई जैसे कमरे की लंबाई के मैदान की लंबाई आदि को मापने के लिए मीटर का उपयोग करते हैं। इसे मीटर स्केल या फीता से मापते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि जैसे बड़ा बड़ा चीज़ नापना है, ठीक है, क्या चीज़ नापना है, तो खेल का मैदान हुआ, कमरा का लंबाई मापना है, ठीक है ना, और भी बहुत सारा चीज़ है। तो उसके लिए क्या करेंगे, मीटर का इस्तेमाल करेंगे, मतलब उपयोग करेंगे, ठीक है। और मीटर स्केल या फीता से मापेंगे, ठीक है। और इसके लिए मीटर स्केल का यूज़ करेंगे, फीता का यूज़ करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से तार वाला होता है, इस तरह फंसा लेता है और इस तरीके से क्या करता है, मिस्त्री लोग खींच देता है। तो ये तार वाला होता है ना, ये अपने आप समटा जाता है, ठीक है ना। एक गोल जैसा ऐसे रहता है, इसमें इस तरीके से निकलता है, ठीक है। और इस तरीके से यहाँ पर लॉक रहता है, ठीक है, फंसा लेता है, इसको खींचते रहता है, खींचते रहता है, यहाँ से निकलते रहता है, निकलते रहता है, ठीक है ना। तो इसमें क्या बताता है, इसमें फीट बताता है, मीटर बताता है, ठीक है ना। फीट फुट एक ही चीज़ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग प्रकार का स्केल है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि मीटर के लिए मीटर एवं सेंटीमीटर के लिए सेंटीमीटर का उपयोग किया जाता है। तो बहुत ही आसान है, मीटर के लिए मीटर का उपयोग करेंगे और सेंटीमीटर के लिए सेंटीमीटर का उपयोग करेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, आप अच्छे से समझते चलिए। अगर आपको कहीं भी समझ में नहीं आएगा तो फटाफट कमेंट करिएगा और कमेंट में पूछ दीजिएगा, ठीक है, कहाँ पर आपको समझ में नहीं आया, ठीक। अब यहाँ पर <clears throat> देख लीजिए थोड़ा सा क्या बोल रहा है इसमें। इसमें कह रहा है किसी वस्तु को मापने के लिए वस्तु का एक छोर स्केल के शून्य पर रखते हैं तथा दूसरा छोर स्केल के जिस संख्या पर होता है वही उस वस्तु की लंबाई होती है। जैसे स्केल है तो यहाँ पर हम लोग किस तरीके से मापेंगे, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से ये मान लीजिए स्केल है और इसमें लिखा हुआ है यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो कोई वस्तु है मान लीजिए।
जैसे कि देखिए एक वस्तु है, जैसे हम यहाँ से इसको बनाते हैं और यहाँ पर इसको ख़त्म कर देते हैं। तो आप देख पा रहे हैं लगभग लगभग ये वस्तु दो से स्टार्ट हुआ है और कहाँ पर ख़त्म हो रहा है, सात पर ख़त्म हो रहा है। तो कितना ये सेंटीमीटर का हुआ, तो देखिए एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, तीन, चार, पाँच। तो ये गलत तरीका होगा, इसमें डिस्टर्ब हो सकता है क्योंकि इस वस्तु को दो से नाप रहे हैं, ठीक है ना, इस तरीके से गिनना पड़ जाएगा। तो क्या करेंगे, इस तरीके से नहीं करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर इसको हटा देते हैं, यहाँ पर अलग से करेंगे, एक से स्टार्ट करके ले जाते हैं, मान लीजिए ये छः तक ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पता चल गया कि हम एक से स्टार्ट किए हैं यहाँ पर और छः पर ख़त्म कर दिए हैं। तो टोटल कितना हो गया, ये छः सेंटीमीटर का कोई वस्तु है या फिर कोई सामान है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर इसमें क्या कर रहा है, इसको भी ध्यान से देखिए। इसमें कह रहा है किसी वस्तु को मापने के लिए वस्तु के एक छोर को स्केल के शून्य के अलावे दूसरी संख्या पर भी रख कर माप सकते हैं। इसके मापने का तरीका नीचे दिया गया है। तो हम अभी थोड़ा देर पहले बताएँ कि आप यहाँ भी इस तरीके से वस्तु को नाप सकते हैं, लेकिन इसमें आपको गिनना पड़ जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा है कि माचिस का एक छोर तीन सेंटीमीटर पर है, माचिस का दूसरा छोर छः सेंटीमीटर पर है। अतः माचिस की लंबाई तो कितना हो जाएगा, छः में तीन घट जाएगा, है ना, छः सेंटीमीटर में तीन घट जाएगा तो तीन सेंटीमीटर का हो जाएगा। ये मापने का तरीका होगा। जैसे यहाँ पर कह रहा है कि अनुमान लगाकर जोड़ी बनाइए, यहाँ पर कॉलम दिया हुआ है अ, कॉलम दिया हुआ है ब, ठीक है। तो अ को ब से मिलान कर देना है। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं, इसमें दिया हुआ है टेबल की चौड़ाई। तो टेबल की चौड़ाई कैसे होगा, किसमें जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर, मीटर, तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। देखिए टेबल की लंबाई एक मीटर कर दीजिए, माचिस की लंबाई तीन सेंटीमीटर कर दीजिए, पेंसिल की लंबाई सात सेंटीमीटर कर दीजिए और कमरे की लंबाई पाँच मीटर कर दीजिए, हाथ की अंगुली की लंबाई चार सेंटीमीटर कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से मिलान कर लीजिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है आइए अब वस्तुओं को मापें। यहाँ पर वस्तु दिया हुआ है, इसको माप कर आपको यहाँ पर भर देना है, ठीक है, नाप लेना है। मापना मतलब नापना। आप यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, इसको पढ़ लीजिए थोड़ा सा। छोटी वस्तुओं को मापने के लिए हम सेंटीमीटर स्केल का उपयोग करते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। जैसे कलम, माचिस, रुमाल, मोबाइल, कंघी आदि। इन वस्तुओं को मापने के लिए क्या करेंगे, छोटी वस्तुओं को मापने के लिए हम सेंटीमीटर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, सेंटीमीटर स्केल का इस्तेमाल करेंगे।
तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कह रहा है माचिस की लंबाई क्या हो सकता है, तो माचिस की लंबाई आप यहाँ पर तीन सेंटीमीटर लिख सकते हैं, ठीक है ना, तीन सेंटीमीटर काफ़ी है। कलम की लंबाई क्या होगा, तो कलम की लंबाई कितना हो जाएगा, तो इसमें लिख दीजिए सात सेंटीमीटर, है ना, सात सेंटीमीटर हो जाएगा, या फिर छः सेंटीमीटर लिख सकते हैं आप, नाप लीजिएगा, ठीक है। हम यहाँ पर अंदाजे भर रहे हैं। कंघी की लंबाई, कंघी की लंबाई क्या हो सकती है, तो इसमें हम दस सेंटीमीटर, अच्छा बारह सेंटीमीटर लिख देते हैं इसमें, ठीक है। मोबाइल की लंबाई इसमें हम सात सेंटीमीटर भर देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप भर लीजिएगा, ठीक है। कंघी छोटा बड़ा हो सकता है, मोबाइल भी छोटा बड़ा हो सकता है, कलम भी छोटा बड़ा हो सकता है, ठीक है। माचिस की लंबाई ये भी थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो सकता है, तो आप अपने हिसाब से इसको भर लीजिएगा, ठीक है, नाप नाप के। यहाँ पर आप देख सकते हैं फीता दिया हुआ है, ठीक है। इस तरह फीता किसके पास होता है, दर्जी के पास होता है ना, कपड़ा सिलाने जाते हैं तो आप लोग देखे होंगे। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है मीटर और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना। ध्यान से देखिए, मीटर और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है, ठीक है। मतलब इस तरीके से दिया हुआ रहेगा। जैसे यहाँ पर कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, जैसे देखिए ये मीटर मान लीजिए यहाँ पर इसको हटा देते हैं, पाँच मीटर यहाँ पर साठ सेंटीमीटर। ध्यान से देखिए मीटर में भी है और सेंटीमीटर में भी है, तो इसको सिर्फ सेंटीमीटर में करना है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, फाइव ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, ठीक है, ये हो जाएगा आपका टोटल सेंटीमीटर। कैसे हुआ आगे हम बताएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए ध्यान से, इसको अच्छे से आप देख लीजिएगा क्योंकि इसका काम आगे लगेगा, ठीक है। देखिए एक मीटर बराबर कितना होता है, तो एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर, ठीक है। एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, एक सौ सेंटीमीटर होता है, ठीक है। ये तो एक सौ है सेंटीमीटर, ठीक। अब यहाँ पर देखिए दो मीटर में कितना होगा, तो दो से गुना कर देंगे एक सौ के साथ, इसके साथ, तो दो सौ सेंटीमीटर हो गया। बस आपको क्या याद रखना है, एक मीटर बराबर एक सौ सेंटीमीटर, तो दो मीटर बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ सेंटीमीटर। तीन मीटर बराबर क्या हो जाएगा, तो तीन सौ सेंटीमीटर। जितना मीटर कहेगा उतना सौ सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। बस यही चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। सेंटीमीटर मीटर में क्या रिलेशन है, जितना मीटर कहेगा उतना सौ सेंटीमीटर हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे देखिए यहाँ पर तीन मीटर और तीस सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। इसको सिर्फ क्या करना है, सेंटीमीटर में लाना है। तो देखिए तीन मीटर प्लस कर देंगे या बीच में जोड़ घुसा देंगे, ठीक है, जोड़ चिन्ह लगा देंगे। तीन मीटर प्लस तीस सेंटीमीटर, तो क्या हो जाएगा, तीन सौ, तीन मीटर बराबर तीन सौ, जितना मीटर उतना सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। और इधर तीस सेंटीमीटर को कुछ नहीं किया हुआ है, जैसा है वैसा उतार दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं दोनों को जोड़ने के बाद कितना हो जाएगा, तीन सौ तीस हो जाएगा सेंटीमीटर में, ठीक है। अब देखिए मीटर की संख्या को सेंटीमीटर में बदलने के बाद उसमें सेंटीमीटर की संख्या को जोड़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के बाद सेंटीमीटर को क्या करते हैं, आपस में सबको जोड़ देते हैं मिला जुला के, जितना आएगा बस वही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए 300 सेंटीमीटर हो गया, तीन मीटर बराबर, और इधर देखिए तीस सेंटीमीटर है पहले से, इसको कुछ नहीं किए छेड़छाड़। अब क्या करेंगे, 300 में 30 सेंटीमीटर को जोड़ देंगे, है कि नहीं, तो क्या हो जाएगा 330 सेंटीमीटर। बस यहाँ पर बताया गया है चरण में, ठीक है, एक दो स्टेप बताया गया है, इसको आप फॉलो करिए। अभी आगे हम बताएंगे, आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसमें देखिए मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए मीटर की संख्या को 100 से गुना कर सेंटीमीटर में बदलते हैं, मतलब गुना करके बदलते हैं। देखिए तीन मीटर था, तीन में एक सौ को गुना कर दिया, तीन सौ सेंटीमीटर आंसर आ गया, ठीक है। जितना मीटर रहेगा उतना में एक सौ गुना कर दीजिए, सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आइए सेंटीमीटर को मीटर और सेंटीमीटर में बदलें। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिर्फ सेंटीमीटर में दिया हुआ है, अब इसको क्या करना है, मीटर में और सेंटीमीटर में चेंज करना है, ठीक है। सिर्फ सेंटीमीटर दिया हुआ है, उसको मीटर और सेंटीमीटर में बदलना है अब, ठीक है, उल्टा करना है इसमें। थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए क्या कर रहा है इसमें। इसे हम बाईस दशमलव पाँच मीटर भी लिख सकते हैं, किसे, यहाँ पर जो अभी निकला वैल्यू, ठीक है, इसका वैल्यू क्या लिख सकते हैं, बाईस दशमलव पाँच, क्योंकि यहाँ पर देखिए बाईस मीटर पचास सेंटीमीटर है। चलिए अब आगे यहाँ पर अभ्यास का समय बनाते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक। देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है, मीटर को सेंटीमीटर में बदलिए। देखिए छः मीटर है तो कितना सेंटीमीटर होगा, तो छः सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। जितना मीटर रहेगा उतना सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। कैसे हो गया, देखिए छः मीटर, ठीक है, इसको हिंदी में ही लिख देते हैं, छः मीटर बराबर क्या होगा, छः को गुना कर देंगे एक सौ के साथ, यहाँ सेंटीमीटर में आ जाएगा। इस प्रकार से आपको बनाना है, फिर बराबर चिन्ह देना है। इधर छः एक छः हो जाएगा, मतलब छः का गुना एक सौ के साथ करने पर क्या हो जाएगा, छः सौ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और इधर सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। तो बस यही हो गया आंसर, छः सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पर वही छः सौ भरेंगे, ठीक है, छः सौ सेंटीमीटर। इसमें देखिए एक सौ पाँच है, तो एक सौ पाँच को एक सौ से गुना कर दीजिए, ठीक है। आप ऐसे कर लीजिएगा, एक सौ पाँच को गुना कर लीजिएगा इस तरीके से एक सौ और गुना कर लीजिएगा, ठीक है। जितना आंसर आएगा उसको भर देना है। अब यहाँ पर हम गुना कर लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं हम, देखिए एक सौ पाँच को यहाँ पर लिख लेंगे और उसमें क्या करेंगे, दो गो जीरो लगा देंगे, ठीक है। बस इतना हो जाएगा आंसर। कितना हो जाएगा, दस हज़ार पाँच सौ सेंटीमीटर हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पंद्रह मीटर दिया है, तो पंद्रह को गुना करेंगे एक सौ के साथ, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ सेंटीमीटर, ठीक है। ये सेंटीमीटर में आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, पंद्रह सौ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर इसको देखिए, दो सौ पच्चीस दिया हुआ है तो दो सौ पच्चीस को जब आप गुना करेंगे एक सौ के साथ तो कितना होगा? देखिए बहुत ही आसान है, दो सौ पच्चीस गुना एक के साथ करिए तो कितना होगा? दो सौ पच्चीस से होगा, ठीक है। और इधर दो जीरो बच गया ना, दो जीरो इसमें सटा दीजिए, गुना हो गया, कितना आ गया? बाईस हज़ार पाँच सौ। तो इसका आंसर आ जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ सेंटीमीटर, ठीक है। इस प्रकार से आपको हल करना है, ठीक है। तो अब चलिए आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, मीटर और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में बदलिए। मतलब मीटर और सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसको सिर्फ सेंटीमीटर में ही लाना है, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, देखिए एक मीटर बराबर कितना हो गया, तो एक मीटर बराबर हो गया एक सौ सेंटीमीटर, ठीक है, एक सौ सेंटीमीटर हो गया। यहाँ पर एक सौ सेंटीमीटर लिख लेते हैं। अब इधर पैंतीस सेंटीमीटर पहले से है ही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, पैंतीस सेंटीमीटर लिख लेंगे और इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, इधर सेंटीमीटर ही आ जाएगा आपका, ठीक है। और इधर जोड़ने पर कितना आ गया, पाँच चार जीरो पाँच हो गया, तीन आ गया, इधर एक आ गया, एक सौ पैंतीस आ गया। तो यहाँ पर एक सौ पैंतीस भर दीजिए, ठीक है, एक सौ पैंतीस सेंटीमीटर आंसर आ गया। अब यहाँ पर देखिए पैंसठ मीटर दिया हुआ है, पैंसठ मीटर तीस सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर वाला को कुछ नहीं करना है, सिर्फ बदलना है पैंसठ मीटर को, ठीक है, मीटर को सेंटीमीटर में बदलते हैं। तो देखिए पैंसठ को गुना कर देंगे एक सौ के साथ तो क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर हो जाएगा। तो देखिए कितना हो जाएगा, पैंसठ का गुना एक के साथ करने पर पैंसठ होगा, ठीक, और इधर दो को जीरो है, दो को जीरो लगा दीजिए, इतना सेंटीमीटर हो गया। अब बचा हुआ जो सेंटीमीटर है इसमें तीस सेंटीमीटर, इसको इसमें जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, देख लीजिए, ये जीरो आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा, इधर पाँच आ जाएगा और इधर छः आ जाएगा, तो कितना आ गया, पैंसठ सौ तीस, या फिर बोल सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ तीस सेंटीमीटर, ठीक है, इतना आ गया आंसर। तो यहाँ पर आपको भरना है छः हज़ार पाँच सौ तीस सेंटीमीटर हो गया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब यहाँ पर आगे और भी क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको आप बनाइए। देखिए एक सौ पाँच दिया हुआ है, तो एक सौ पाँच को जब आप गुना करेंगे एक सौ के साथ तो क्या होगा, एक सौ पाँच लिखिए पहले, ठीक है, एक सौ पाँच लिखने के बाद दो जीरो इसमें लगा दीजिए, इतना सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार पाँच सौ सेंटीमीटर। अब इसमें क्या करना है, यहाँ जो तीस सेंटीमीटर दिया है इसको इसमें जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ पर जोड़ देते हैं इसमें, तो कितना आ जाएगा, इधर जीरो, इधर तीन, इधर पाँच आ जाएगा, इधर जीरो आ जाएगा, इधर एक आ जाएगा, तो कितना आ गया, दस हज़ार पाँच सौ तीस। तो वही चीज़ यहाँ पर भरना है, दस हज़ार पाँच सौ तीस सेंटीमीटर, ठीक है, ये जीरो है। तो इसी तरीके से आपको बनाना है कॉपी में। अब यहाँ पर चार सौ मीटर है तो पहले चार सौ लिखते हैं और गुना कर देते हैं एक सौ के साथ, तो क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर। तो देखिए चार सौ का गुना एक सौ के साथ करने पर क्या होगा, थोड़ा सा आपको हार्ड लगेगा, तो क्या करना है, चार का गुना एक के साथ कर देना है पहले, तो चार हो जाएगा, ठीक। अब इसमें देखिए दो जीरो यहाँ, दो जीरो यहाँ, कितना हो गया, चार जीरो, तो चार जीरो लगा दीजिए।
यहाँ नहीं हट रहा है तो यहाँ पर चार जीरो लगा दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तीस सेंटीमीटर है तो इसमें जोड़ देंगे तीस सेंटीमीटर को, तो जोड़ते हैं, देखिए जीरो आ गया, इधर तीन आ जाएगा, इधर जीरो आ जाएगा, फिर जीरो आ जाएगा और इधर फिर चार आ जाएगा, चालीस हज़ार तीस आ गया। तो यहाँ पर भरा जाएगा चालीस हज़ार तीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप इसको हल करिएगा अपना कॉपी में, ठीक है। बुक में आपको नहीं भरना है, कॉपी में इस क्वेश्चन को उतार लीजिएगा सभी क्वेश्चन को और कॉपी में बनाइएगा अच्छे से, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है सेंटीमीटर से मीटर में बदलने के लिए सेंटीमीटर की संख्या को एक सौ से भाग देते हैं। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से, सेंटीमीटर से मीटर में बदलने के लिए सेंटीमीटर की संख्या को एक सौ से भाग देते हैं, मतलब अब सेंटीमीटर में दिया रहेगा, आपको मीटर में लाना है तो क्या करना होगा, एक सौ से भाग लगाना होगा। यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए क्या किया हुआ है, कौन नंबर में देखिए बत्तीस सौ पाँच मतलब तीन हज़ार दो सौ पाँच सेंटीमीटर में है, ठीक है। तो इसको क्या किया है, एक सौ से भाग लगा दिया है। ऊपर में कितना है, तीन हज़ार दो सौ पाँच है, नीचे क्या है, एक सौ है, तो एक सौ नीचे लिखने का मतलब है एक सौ से भाग लगाना बत्तीस सौ पाँच को, तो ये आ जाएगा आपका मीटर में, ठीक है। तो भाग लगाइएगा तो कितना आ जाएगा, बत्तीस दशमलव जीरो पाँच मीटर। कैसे, तो आप भाग लगा के इसको देख सकते हैं, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर हम एक सौ से भाग लगाते हैं बत्तीस जीरो पाँच को, मतलब तीन हज़ार दो सौ पाँच को, तो देखिए यहाँ पर तीन सौ बीस है ना, तो तीन बार चलेगा, एक सौ का पढ़ा तीन बार पढ़ने पर तीन सौ आएगा, तो यहाँ पर तीन सौ लिखते हैं। अब इसको घटा देते हैं, जीरो आ जाएगा, मतलब यहाँ पर आप कटा भी सकते हैं इसको, जीरो आ जाएगा, इसमें दो आ जाएगा, इधर तो कट जाएगा, ठीक है। फिर पाँच उतरेगा, तो फिर एक सौ का पढ़ा दो बार पढ़ना होगा, तो दो बार में कितना आएगा, दो सौ आएगा, तो यहाँ पर दो सौ लिख देते हैं, पाँच उतर जाएगा, इधर कट जाएगा, इधर कट जाएगा। अब यहाँ पर दशमलव देने से क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक जीरो आ जाएगा, लेकिन देखिए यहाँ पर पचासे है, एक सौ से पचास तो भाग नहीं लगेगा, ठीक है ना। यहाँ पर और एक जीरो चाहिए, तो फिर से यहाँ पर एक जीरो लगा देंगे भागफल में, तो यहाँ पर और एक जीरो मिल जाएगा। अब एक सौ का पहाड़ा पाँच बार पढ़ेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर पाँच सौ आ जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर ये पूरा पूरा कट जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने देख सकते हैं आ गया बत्तीस दशमलव जीरो पाँच, यही हो जाएगा मीटर। तो यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं बत्तीस दशमलव जीरो पाँच मीटर, ठीक है। अब यहाँ पर और एक एग्जाम्पल दिया हुआ है ख नंबर में अट्ठासी सौ बिरानवे, या फिर आप इसको ऐसे बोल सकते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार आठ हज़ार आठ सौ बिरानवे सेंटीमीटर दिया हुआ है। इसको भाग लगाइए एक सौ से, तो चलिए भाग लगा के दिखा देते हैं इस क्वेश्चन को भी। एक सौ से भाग लगाना है कितना को, आठ हज़ार आठ सौ बिरानवे को, ठीक है। तो क्या करेंगे, एक सौ का पड़ा आठ बार पहले पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर आठ सौ है, तो कितना आ जाएगा, आठ बार पढ़ने पर आठ सौ आएगा, इधर नौ उतरेगा, इधर आठ उतरेगा, इधर कट जाएगा, ठीक। अब इधर दो आ जाएगा, ठीक है। एक सौ का पहाड़ा अब आठ बार पढ़ने पर फिर आठ सौ आएगा, यहाँ पर अब दो उतर जाएगा, फिर नौ उतर जाएगा, फिर इधर कट जाएगा, आठ में आठ घटेगा तो ठीक है ना, इधर घटाना है, ठीक।
अब यहाँ पर देखिए बिरानवे आ गया, तो भागने लगेगा एक सौ से, तो क्या करना होगा, दशमलव देना होगा यहाँ पर भागफल में, तो एक जीरो मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए नौ सौ बीस आ गया, तो नौ सौ बीस आ गया तो कितना बार चलेगा, नौ बार में नौ सौ आएगा, तो यहाँ पर नौ सौ लिख देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जीरो उतर जाएगा, दो उतर जाएगा और इधर कट जाएगा, ठीक है। घटाने पर अब शेषफल में देखिए बीस बचा, इसको हटाइए, कैसे हटाइएगा, तो देखिए दशमलव एक ही बार लगता है, ठीक है, भागफल में एक बार दशमलव लग चुका है, तो दशमलव से फिर एक जीरो आएगा तो कितना होगा, एक सौ का पड़ा, दो बार पढ़ने पर दो सौ आएगा, तो यहाँ पर दो सौ लिख देंगे, घटा देंगे, तो घटा देने पर पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है। तो कितना आ गया देख सकते हैं आप यहाँ पर अट्ठासी दशमलव नौ दो आ गया, ये मीटर में आ गया, किसमें आया, मीटर में आ गया, ठीक है। तो बस अट्ठासी दशमलव नौ दो को लिख देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में पहले से लिखा हुआ है अट्ठासी दशमलव नौ दो मीटर। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारा चीज़ अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। अभी जो हम आपको समझा रहे थे सेंटीमीटर को, तो बच्चों अभी मैं आपको समझा रहा था सेंटीमीटर से मीटर में कैसे चेंज करना है, ठीक है। तो सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करने के लिए क्या करना होगा, एक सौ से भाग लगाना होगा, एक सौ से भाग लगाना होगा, ठीक है। किसको भाग लगाना होगा, तो सेंटीमीटर को, ठीक है। सेंटीमीटर को 100 से भाग लगाइए तो आपका किसमें आ जाएगा, मीटर में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी इस वीडियो में सिर्फ दो एग्जाम्पल ही बता पाए हैं, तो इसका अभ्यास का प्रश्न जो है आगे, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया हुआ है, मीटर को सेंटीमीटर में बदलकर दशमलव भिन्न में लिखिए। तो इसको अगला वीडियो में करेंगे, इधर बहुत सारा क्वेश्चन है, एक ही वीडियो में करेंगे तो फिर ज़्यादा लंबा वीडियो बन जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं। तो बच्चों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा जरूर, ठीक है। आप इस वीडियो को जितना शेयर करेंगे मेरा व्यूज़ उतना जाएगा, ठीक है। अगर मेरा व्यूज़ नहीं जाएगा तो मुझे भी अच्छा नहीं लगता है वीडियो बनाने के लिए, ठीक है ना। आप वीडियो अगर शेयर करते हैं, लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ मेरा जो यूट्यूब का फैमिली मेम्बर है वो बढ़ रहा है, है ना, ग्रो कर रहा है। अगर नहीं ग्रो करेंगे तो फिर क्या फ़ायदा हुआ वीडियो बनाने का, ठीक है ना। वैसे मुफ्त का पढ़ाने का आप लोगों को क्या फ़ायदा हुआ। तो अच्छी बात है कि आप लोगों को फ्री एजुकेशन मिल रहा है और मैं आप लोगों को प्रयास करता रहूँगा हमेशा कि आप लोगों को इसी तरीके से फ्री एजुकेशन मुफ्त में प्रोवाइड कराएँ। तो आगे भी आपको हर एक क्लास का, अभी सिर्फ हम फोर क्लास फाइव क्लास इसी तरह बना रहे हैं, लेकिन आगे आपको टेंथ तक का आपको सिलेबस कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। तो बस अभी मेरा फैमिली मेम्बर बहुत कम है, लाइक कम मिलता है, है ना, व्यू कम जाता है, इसी वजह से उतना वीडियो नहीं बना पाता हूँ। तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा वीडियो में, ठीक है। अच्छे से वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को थोड़ा सा ग्रो कराने में थोड़ा सा हमारा सपोर्ट चाहिए। अगर आप हमारा सपोर्ट करते हैं तो मैं भी आपका हमेशा सपोर्ट करता रहूँगा और आगे इसी तरीके से पढ़ाता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो क्वेश्चन आगे बचा हुआ है उस क्वेश्चन का वीडियो लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.